नमस्कार, मैं हूं गोपी कृष्ण साहू और आप देख रहे हैं मीडिया 24 न्यूज राजधानी रायपूर में धर्म संसत का आयोजन होने जा रहा है इस आयोजन में प्रदेश के सांसांत अन्य राज्यों के भी साधू संत सामिल होंगे आयोजन का मुख्य उद्देश सनातन धर्म के लोगों को एकत्रित कर युवाओं को सनातन धर्म की जानकारी देना है यह कारेकरम 25 और 26 दिसंबर को रायपूर के रावन भाठा में आयोजित किया जाएगा प्रदेश में हो रहे धर्म परिवर्तन को लेकर भी इस आयोजन में रणनीती बनाई जाएगी आयोजक पंडित निलकंट त्रिपाठी ने बताया कि सनातन धर्मियों को एक साथ लाने के उद्देशे से धर्म संसत का आयोजन किया जा रहा है सनातन धर्म अलग अलग भागों में बटा हुआ है सभी को एक मंच पर लाकर सनातन धर्म का कैसे उद्दार किया जाए उस पर विचार मंधन किया जाएगा इस आयोजन में प्रदेश और देश सभी साथू संत बड़ी संख्या में उपस्थित रहेंगे प्रदेश में हो रहे धर्मांतरन बड़ी किंता का विचाय है इसका भी तोड़ धर्मसंसत में निकाला जाएगा उद्गाटन का रेक्रम में पूरो मुक्यमंत्री डॉक्टर रबन चिंग और मुक्यमंत्री भुपेज बगेल भी शामिल होंगे धर्मसंसत का धर्मसंसत दो हजारीकी चपारा के विच्पार के लिए दिशा निर्देश देने के लिए सबी संतों को एकथरित कर रहे हैं और जितने भी हमारी युवा पिड़ी हैं जो सनातन धर्म के बारे में नहीं जानती है उनको सनातन धर्म के बारे में यह संत समाज पुरा जानकारी देगा हम संत समाज को आगे कर रहे हैं कि हमारे सनातन धर्म का विस्तार और सनातन धर्म में मजबूती है संत लगबग डेढ़ सो से दो संत पस्तिती अनमानित आ रही है प्रदेश के 125 हैं बहार से 15-20 संतों की राश्ट्री संतों अब सिंसटन के पस्तित हो रहा है लगातार हो रही है ऐसे समय में सनातन धर्मावलंबी और जो हमारे साधू संत है वो चुप नहीं बैठ सकते वो एक चुनोती के रूप में उसको शिकार कर रहे हैं और इसी कारण से इस प्रकार का एक जन्जागरण जो है इसे धर्म संसप्ते माद्धां से और करने की एक हम लोगों ने विचार किया और सभी सब्सक्राइब इसमें जो है अपने राजनेतिक विचारों को पुर्थख रखकर के लिए अपने पहले जगा क्योंकि दूसरे धर्मावलंब्य में देखा नहीं जाता कि कोई भारती जंता पार्टी का है कोई कांग्रेस का है इस विचार से काम नहीं होता है वो यदि काम करता है तो किवल इसमेरी के लिए काम करता है कोई काम करता है तो किवल मुस्लिम पमाज के लिए काम करता है और इसी करण से वहाँ पर जो है किसी प्रकार के मद्धेद में नहीं दिखते हैं अब ये एक धर्मसंसत के माध्धम से संतों के माध्धम से एक संद धार्मों को देने की एक पहल हम प्रारंब कर रहे हैं, उनको एक मंच पल ला रहे हैं